ऋग्वेद के मुताबिक कालचक्र चार युगों में चलता है। ये युग हैं सतयुग, त्रेतायुग, द्वापरयुग और कलियुग। वर्तमान में कलियुग चल रहा है। इसी कलियुग में श्री हरि विष्णु कल्कि अवतार लेंगे। पौराणिक कथाओं के अनुसार जब जब पृथ्वी पर पाप और पापियों का अत्याचार बढ़ा है, तब तब पृथ्वी पर भगवान श्री हरि विष्णु ने अवतार लेकर पृथ्वी को अत्याचारियों के आतंक से मुक्ति दिलाई है। हर युग में भगवान विष्णु ने अलग अलग अवतार लेकर लोगों को ज्ञान और मर्यादा का पाठ पढ़ाया है। धार्मिक पुराणों में भगवान विष्णु के सतयुग से लेकर कलयुग तक में कुल 24 अवतारों के बारे में बताया गया है। इनमें से 23 अवतार हो चुके हैं और आखिरी एक कल्कि अवतार कलियुग में होना बाकी है। भगवान कल्कि के जन्म के समय गुरु, सूर्य और चंद्रमा एक साथ पुष्य नक्षत्र में होंगे और भगवान के जन्म के साथ ही सतयुग की शुरुआत होगी। बात दें कि भगवान कृष्ण के बैकुंठ वापस जाने के बाद कलियुग शुरू हुआ था। श्रीमद् भागवत के मुताबिक भगवान विष्णु का कल्कि अवतार चौंसठ कलाओं से पूर्ण होगा। भगवान कल्कि सफेद घोड़े पर सवार होंगे और पापियों का नाश करके पृथ्वी पर फिर से धर्म की स्थापना करेंगे।